हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका आज के इस वीडियो लेक्चर में। हम लोग दोस्तों देखेंगे क्वेश्चन बैंक का 2013 का class 10th math का वीवीआई क्वेश्चन, मतलब कि जो भी आए हुए हैं ना वो सारे क्वेश्चन हैं। और ये क्वेश्चन देखने के हिसाब से क्या लगता है, इसमें से कई क्वेश्चन जो है आ चुके हैं कई बार, है ना। मैंने अभी तीसरे तीन वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट में पड़ा होगा, वहाँ पे आप देख रहे होंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहे हैं और किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। देखिए इसी पे बेस हमने जो पिछला वीडियो था उस पे भी हमने बताया था, एकदम उसी पे ये क्वेश्चन है, ये वाला। और ये वाला देखिए इसमें हेरा फेरी कर दिया है, यहाँ पे क्या कर दिया, कॉस से ऊपर कर दिया, वन प्लस साइन ए नीचे कर दिया है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है, है ना, और ये आता भी है। और ये क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर माइनस लगाने का तो खाली प्लस कर दिया है, आप देख रहे हैं वही वाला क्वेश्चन फिर से है। ये देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी का है, एनसीईआरटी में आठ दिया हुआ था, यहाँ पे नौ दे दिया है, ठीक है। आपका मेंटलिटी मतलब जांच करने के लिए ये पिछले क्वेश्चन से ही आपका ये क्वेश्चन है, तो मतलब क्वेश्चन बैंक को करने से बहुत ही फ़ायदा है। चलिए देखते हैं हम लोग लेट ना करते हुए इसमें क्वेश्चन नंबर एक से लेकर आठ तक जितने भी 2013 का आए हुए हैं क्वेश्चन, तो हमने क्वेश्चन बैंक से ये सेलेक्ट कर लिया है और आपको इसका आंसर मैं बताऊंगा, ठीक है। अगर आपको आ रहा है तो वीडियो पॉज करके और इसको लगाइए, फिर उसके बाद आंसर देखिए, है ना। चलिए तो दोस्तों लेट ना करते हुए सीधे बात काम पे करते हैं। यहाँ पे दिया हुआ पहला क्वेश्चन नौ सेक स्क्वायर थीटा माइनस नौ टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होगा। तो यहाँ पे देख लिया जाए तो पहला क्वेश्चन का आंसर मैं कर रहा हूँ यहाँ पर, तो नौ सेक स्क्वायर थीटा माइनस नौ टेन स्क्वायर थीटा पूछ रहा है कि क्या होगा। तो इन दोनों में से पहले तो नौ दिखाई दे रहा है, नौ कॉमन कर लीजिए, है ना। कॉमन करेंगे तो क्या बचेगा दोस्तों, सेक स्क्वायर थीटा और फिर माइनस यहाँ पे क्या बचेगा, टेन स्क्वायर थीटा। और हम लोग जानते हैं कि sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है, वन। तो यहाँ पर इसकी जगह पे क्या रख देंगे हम लोग, वन। तो ये हो जाएगा नौ गुणे एक, है ना, एक का स्क्वायर होता है तो एक का स्क्वायर एक ही हो जाता है, नौ में एक का गुणा कर देंगे तो नौ आ जाएगा। ये आपका एक्यूरेट आंसर है, बस एक नंबर आपका हो गया, है ना। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेकंड पर, देखिए यहाँ पे sec square A minus one, अब देखिए इसी पे बेस्ड है, इसी फार्मूला पे, है ना। तो अगर देखा जाए तो sec square theta question number दो में देखा जाए कि चूंकि सेक स्क्वायर थीटा और माइनस टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, तो वन होता है। अब मैं क्या करूं कि टेन स्क्वायर को यहाँ पे लेके आऊँ, तो सेक स्क्वायर थीटा और ये इधर जाएगा तो माइनस में है टेन स्क्वायर, तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा ना, टेन स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पे देखा जाए तो ये प्लस में वन इधर आया तो माइनस का, माइनस का वन हो गया। तो अब बताइए sec square theta minus one किसके बराबर, टेन स्क्वायर थीटा के बराबर। तो अब यहाँ पे बताइए कि यहाँ पे तो लिखा हुआ है sec square A minus one, तो क्या हो जाएगा इसके बराबर, टेन स्क्वायर ए, है ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप कि sec square, sorry sec square A बराबर sec square A minus one बराबर क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर ए, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। ये हम थोड़ा सा बेसिक बता रहे हैं, ये फॉर्मूला आप ध्यान में रखिएगा, है ना, कि ताकि आपका नॉलेज भी इम्प्रूव हो संग संग में। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देख लेते हैं हम लोग। दिया हुआ है साइन तीस डिग्री का मान क्या होगा। अब देखिए दोस्तों डिग्री का मान जो है आपको एकदम याद होना चाहिए, है ना। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीसरा का अगर बात करें तो साइन तीस डिग्री का मान आप सभी को याद होगा, ये तो होगा एक बटा दो। मैं पूछूँ साइन जीरो डिग्री का मान क्या होगा, तो साइन जीरो डिग्री का मान जीरो होता है। साइन साठ डिग्री का मान क्या होगा दोस्तों, तो रूट तीन बटा दो होता है, है ना। और साइन नब्बे डिग्री का मान क्या होगा, तो एक होता है। इतना आपको रखना है दिमाग में, राइट। चलिए उसके बाद साइन पैंतालीस डिग्री का भी मान होता है, sine forty five degree is equal to क्या होगा, वन अपॉन रूट टू, ठीक है। तो इन सभी को भी कंप्लीट कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, फोर पे आ जाते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है टेन स्क्वायर छत्तीस डिग्री बटा में कॉट स्क्वायर चौवन डिग्री, इसका मान बताना है इसके बराबर क्या होगा, है ना। ये भी आया हुआ है और इस पर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन आते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए टेन स्क्वायर छत्तीस degree question number four, tan square छत्तीस डिग्री और बटा में कॉट स्क्वायर चौवन डिग्री दिया हुआ है, है ना। यहाँ पे देखा जाए दोस्तों तो टेन को कॉट में बदल दीजिए या कॉट को टेन में बदल दीजिए, तो टेन को ही कॉट में बदल दिया जाए तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे लिखा जा सकता है क्या, टेन नब्बे में से कितना डिग्री घटाएं कि छत्तीस डिग्री बच जाए, तो आंसर होगा चौवन डिग्री घटा दीजिए, ठीक है। ये नीचे वाला ही घटा दिया जाता है, अगर आप ऊपर को बदल रहे हैं ना तो नब्बे में से चौवन घटा दीजिए, है ना। या आप नीचे वाले को बदल रहे हैं तो नब्बे में से ऊपर वाले का डिग्री घटा दीजिए, बस हो जाएगा। और बटा में ये स्क्वायर है, ये बात दिमाग में रखना है आपको। और यहाँ पे कॉट स्क्वायर ये चौवन डिग्री। अब देख लिया जाए तो टेन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, कॉट और थीटा का जगह पे क्या है चौवन डिग्री, ठीक है। और स्क्वायर रहेगा क्योंकि ये स्क्वायर है, अपॉन में क्या हो जाएगा कॉट स्क्वायर चौवन डिग्री।
अब देखिए दोनों बराबर इक्वल है तो ये दोनों वन टाइम्स कट जाएगा, यही आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, एक आएगा, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर चार भी कंप्लीट हो गया। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर दोस्तों। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दिया हुआ है, यहाँ पे पिछले एनसीईआरटी में जो है ना यहाँ पे माइनस दे दिया, लेकिन ये आपका मेंटलिटी जांच करने के लिए क्या दे दिया, प्लस दो, प्लस दे दिया है ना, तो जांच ही तो कर रहा है आपका। चलिए इसको भी देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देख लिया जाए तो टू और टेन पैंतालीस डिग्री, यहाँ पे tan square forty five degree plus cos square साठ डिग्री है ना, और प्लस साइन स्क्वायर साठ डिग्री दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये क्वेश्चन नंबर फाइव भी दाग देंगे हम लोग। यहाँ पर दोस्तों दो और टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है, एक, इसका स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस कॉस साठ डिग्री का मान क्या होता है दोस्तों, एक बटा दो होता है ना, एक बटा दो और इसका होल स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस साइन साठ डिग्री का मान क्या होता है, रूट तीन और बटा में दो का होल स्क्वायर। ठीक है, चलिए उसके बाद दो और एक का स्क्वायर तो एक ही होगा, फिर प्लस ये स्क्वायर जो है एक के ऊपर है तो एक का स्क्वायर एक बटा में दो दूना चार हो जाएगा, फिर प्लस रूट तीन का स्क्वायर रूट हट जाता है ना, तीन बचेगा और बटा में दो का स्क्वायर चार हो जाएगा। इसके बटा में वन छिपा हुआ है, है ना, एलसीएम ले लेते हैं हम लोग, तो चार एक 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 चार चार का एलसीएम क्या होगा, चार होगा। एक से डिवाइड कीजिए इसको, कितने बार में जाएगा, फोर टाइम्स, चार का गुणा दो में करेंगे तो चार दूना आठ, फिर प्लस चार एकम चार और फिर आप एक से एक में करेंगे तो एक हो जाएगा, फिर प्लस चार से इसको भाग देंगे एक बार में कटेगा, एक से तीन में गुणा करेंगे तो तीन। उसके बाद देखा जाए तो आठ तीन ग्यारह एक बारह बटा में चार, अब चार तिया बारह, यानी कि आपका आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन आ जाएगा। ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो ये आपका एग्जैक्ट आंसर है तीन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका छठवां देखते हैं हम लोग, है ना। कॉस ए बटा में one plus sine A plus one plus sine A बटा में कॉस ए बराबर क्या सिद्ध करना है, टू सेक ए, है ना। तो ले लेते हैं हम लोग question number six, cos A और बटा में वन प्लस साइन ए और plus one plus sine A upon में कॉस ए। ये हमारा एल एच एस है, ये हमारा एल एच एस है, एल एच एस लेके मैं सिद्ध कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखा जाए तो वन प्लस साइन ए और कॉस ए का एलसीएम क्या होगा, तो वन प्लस जब दोनों ही भिन्न भिन्न हो ना तो उसी तरह ले लिया जाता है ना, यानी दोनों ही ले लिया जाता है, one plus sine A into cos A. अब देखिए अच्छा मैं ट्रिक आपको बताऊं तो कॉस ए का कॉस ए में तिर्यक गुणा कर दीजिए। अब कॉस ए का कॉस ए में करेंगे तो कॉस स्क्वायर ए, फिर बीच में आ रहा है प्लस तो प्लस का सिंबल दे दीजिए। ये पूरे का, ये पूरे पार्टिकल का वन प्लस साइन ए में करेंगे तो वन प्लस साइन ए का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर होगा ना।
क्योंकि ए प्लस बी है और ये भी ए प्लस बी है तो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब आगे आ जाते हैं दोस्तों, ये कॉस स्क्वायर ए तो हमने एज it लिख दिया और फिर प्लस इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे तोड़ेंगे, पहली संख्या का स्क्वायर प्लस दूसरी संख्या का स्क्वायर और प्लस टू इंटू पहली संख्या और इंटू दूसरी संख्या, ठीक है। और बटा में क्या है, वन प्लस साइन ए और इंटू कॉस ए, ठीक है। अब देखिए कॉस स्क्वायर ए और साइन स्क्वायर ए को एक जगह रखूँगा क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है sine square theta plus cos square theta बराबर वन, है ना। तो इसको और इसको एक जगह पे रख लेते हैं हम लोग, साइन स्क्वायर ए और फिर प्लस कॉस स्क्वायर ए ये हमने रख दिया, और फिर प्लस वन का स्क्वायर वन ही होता है, और फिर प्लस टू और दो का एक में करेंगे तो दो हो जाएगा, दो में साइन ए का करेंगे तो साइन ए, दो साइन ए हो जाएगा, है ना, ठीक है। इतना क्लियर है दोस्तों। उसके बाद ये नीचे वाला लिख लेंगे one plus sine A into cos A. उसके बाद देखिए sine square theta plus cos square theta का मान क्या होगा, वन, फिर प्लस यहाँ पे भी क्या है, वन है, और प्लस ये क्या हमारा टू साइन ए बटा में क्या है, वन प्लस साइन ए और इंटू कॉस ए। अब अगर देखें यहाँ पे तो वन और वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा ना, टू प्लस ये क्या हमारा टू साइन ए और बटा में क्या है हमारा, तो वन प्लस साइन ए और इंटू कॉस ए, ठीक है। अब आगे अगर हम लोग इसको करना चाहें तो यहाँ पे देखिए, अब इन दोनों में से दो दो कॉमन है तो दो निकाल लीजिए बाहर, तो दो निकालेंगे तो क्या बचेगा, वन प्लस यहाँ से दो निकाल लेंगे तो क्या बचेगा, साइन ए, और बटा में क्या है दोस्तों, one plus sine A into cos A, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये वाला से ये वाला पार्टिकल चला जाएगा, क्या बचेगा हमारा, दो बटा में कॉस ए। इसको क्या लिख सकते हैं दोस्तों, दो गुणे एक बटा में कॉस ए, यही लिख सकते हैं ना। अब देखा जाए तो दो और वन बटा में कॉस ए क्या होगा, सेक ए। ये मैं बार बार क्वेश्चन करा रहा हूँ क्योंकि आप इसे रेडी कर लीजिएगा, क्योंकि ये आएगा ही आएगा, है ना। इसको रेडी कर लीजिएगा, या आपको अगर आ रहा है बनाने के लिए तो अच्छी बात है, आप ट्राई भी मार सकते हो, है ना। चलिए आगे देखते हैं question number seven. Question number seven करते हैं दोस्तों। यहाँ पे दिया हुआ है कि यदि सेक फोर ए बराबर, ये थोड़ा सा मैं शॉर्टकट में लिख दिया हूँ, है ना, यदि नहीं लिखा हूँ आगे तो कोई दिक्कत नहीं लेना है। यदि सेक फोर ए बराबर कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री, जहाँ फोर ए न्यून कोण है, न्यून कोण बोले तो इसका मतलब ये है कि वो जीरो डिग्री से अधिक और नब्बे डिग्री से कम है, तो ए का मान ज्ञात करना है। किसका, ए का मान ज्ञात करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर लिखते हैं हम लोग, चूँकि दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर सेवन में, दो नंबर का आता है दोस्तों, ये हमेशा ही आता है, ठीक है ना, तो इसको ध्यान में रखिएगा। सेक फोर ए बराबर कॉसेक ए माइनस छब्बीस बीस डिग्री है, है ना, यहाँ पे बीस डिग्री दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर ए का मान आपको ज्ञात करना है, यहाँ पर ए is equal to what. अगर हम लोग थोड़ा सा ध्यान से देखें दोस्तों तो ये सेक, सेक को बदलेंगे अब कॉसेक में तभी तो काम चलेगा। तो सेक का फॉर्मूला क्या होता है, तो यहाँ पे हम लिख दें अगर आपको, तो सेक थीटा बराबर होता है, सेक थीटा बराबर कॉसेक नब्बे माइनस थीटा, ठीक है, नब्बे माइनस थीटा, ये फॉर्मूला होता है। बस यही वाला फॉर्मूला का यहाँ पे यूज करेंगे, है ना। तो ये सेक फोर ए को लिखेंगे कॉसेक, कॉसेक नब्बे माइनस और थीटा के जगह पे क्या है फोर ए, तो फोर ए लिख दिया हमने। फिर बराबर क्या है हमारा कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री, ठीक है। और देखिए तुलना करते हैं ना तो ये वाला ये वाले से हट जाता है, नब्बे माइनस फोर ए बराबर क्या आ जाएगा ए माइनस बीस डिग्री, चलेगा। अब देखिए मैंने बताया था पिछले भी वीडियो में कि आपको क्या करना है, वेरिएबल को वेरिएबल की तरफ और जो हमारा वैल्यू है उसको एक तरफ। तो ये माइनस में है, इधर आएगा बीस, प्लस में हो जाएगा नब्बे प्लस बीस हो गया, अंक को एक तरफ ला दिया। ये हमारा ए तो उसी तरह रहेगा, ये माइनस फोर है इधर आएगा तो प्लस फोर ए, और ये नब्बे और बीस कितना हो जाएगा एक सौ दस बराबर एक, एक ए और ये चार ए कितना हो जाएगा पाँच ए, पाँच गुणा में और इधर गया तो भाग में, इसको कट कर दीजिए, पाँच दूना दस और पाँच दूना दस, यानी ए का मान कितना आ जाएगा बाईस डिग्री। और ये क्वेश्चन जो है ना दोस्तों एन सी आर टी का है और बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर एट कर लेते हैं हम लोग। अब ये क्वेश्चन नंबर एट देख लिया जाए दोस्तों थोड़ा सा, तो यहाँ पे देखा जाए तो ये क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है कि यदि कॉट थीटा बराबर सात बटा आठ है ना, क्या दिया हुआ है कि कॉट थीटा बराबर सात बटा आठ है तो आपको one plus sine theta into one minus sine theta बटा में one plus cos theta into one minus cos theta का मान आपको ज्ञात करना है, है ना। तो ये क्वेश्चन को मैं बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा, ठीक है। और इसे कितने लोग तो भारी काफ़ी बताते हैं, इसको साइन थीटा का मान रखते हैं लंब बटा कर्ण, है ना, उस तरह भी रख के बनाएंगे तो आपका आ जाएगा। लेकिन दो नंबर का है यार, थोड़ा सा आसान करोगे तो बहुत ही आपका समय बचेगा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी लगा लोगे, है ना। यहाँ पे देखिए एग्जाम में कम से कम समय दिया जाता है, तो क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पे दिया जाए, दिया हुआ है हमारा कि कॉट थीटा बराबर, सेवन अपॉन एट दिया हुआ है, है ना। क्या ज्ञात करना है, one plus sine theta into one minus sine theta upon में one plus cos theta into one minus cos theta. ये हम लोग लिख लेंगे, वन प्लस साइन थीटा और into one minus sine theta, और बटा में क्या दिया हुआ है, वन प्लस कॉस थीटा और into one minus cos theta. अब एक फॉर्मूला आपको दिमाग में रखना है कि ए प्लस बी, यहाँ पे देखिए ए प्लस बी है ना, इंटू ए माइनस बी दिया हुआ है, A minus B, A minus B. जब भी इस तरह रहे ना तो इस तरह लिखा जाता है A square minus B square, ठीक है। ये फॉर्मूला आप अगर इंटरमीडिएट में भी जाते हैं तो वहाँ पर भी ये यूज होगा, इसको छोड़िएगा मत, है ना, ये लर्न कर लीजिएगा और हर एक जगह यूज होता है इसका। चलिए तो यहाँ पे देखा जाए तो A plus B A minus B, तो क्या होगा, पहली संख्या का स्क्वायर प्लस माइनस दूसरी संख्या का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा, एक का square minus sine square theta बटा में one plus cos theta into one minus cos theta है, तो क्या होगा, वन का square minus cos square theta. ये बहुत ही आसान विधि है दोस्तों, ठीक है। One minus sine square theta बराबर क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, है ना, और बटा में one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा। और देखा जाए तो कॉस बटा साइन क्या होता है, कॉट, ये कॉट थीटा, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर है दोनों पे तो इसके ऊपर भी स्क्वायर चढ़ जाएगा। और कॉट थीटा का मान क्या दिया हुआ है, सात बटा आठ, बस इसी का तो मान रखना है, यहाँ पे सात बटा आठ रख देंगे हम लोग कॉट थीटा की जगह पे, और इसका होल स्क्वायर, सात का स्क्वायर हो जाएगा उनचास और आठ का स्क्वायर क्या हो जाएगा चौंसठ, और यही आपका एग्जैक्ट आंसर है। तो उम्मीद है दोस्तों ये सारा वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लग रहा होगा। और हाँ, पिछला वीडियो अगर देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर इसी तरह का रोड डली वीडियो का नोटिफिकेशन चाह रहे हैं नेक्स्ट वाला वीडियो को, वीडियो को, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं भेजूँगा तो तुरंत आपको पहुँच जाएगा, ठीक है। और मैं आपका एक से लगाकर जितना भी चैप्टर है ना, सब का सब आपका क्वेश्चन बैंक से छाट छाट के क्वेश्चन और मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। बस इस चैनल से जुड़े रहिएगा तो आपका बोर्ड एग्जाम में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट जाने वाला है मैथ का, ठीक है। सौ बटा सौ अगर मैं अगर करा दूँ पूरा का पूरा तो सौ बटा सौ आ जाएगा। और अगर आपको अगर किसी चैप्टर में डाउट लग रहा है तो मेरे प्लेलिस्ट में डाला हुआ उन सभी पे वीडियो, कोई भी चैप्टर का हो, आप जाके और पढ़ सकते हैं आराम से, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।